Hello friends, welcome back to Jai tutorial. तो फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में हम देखेंगे कि हम 60 डिग्री का एंगल किस प्रकार ड्रॉ करेंगे। ओके, तो आइए सबसे पहले हम लोग क्या करते हैं 60 degree angle बनाने के लिए। तो हम सबसे पहले एक बेस लेते हैं, एक आधार लेते हैं। तो मैं एक बेस ले लेता हूँ, एक आधार ले लिया। और आप क्या कीजिए, कहीं पर ये जो आप आधार खींचे हैं, आप कहीं पर क्या कीजिए, एक पॉइंट कर लीजिए जो कि सेंटर रहेगा आपका एंगल का। तो ये यहाँ पे मैंने एक पॉइंट कर लिया जो कि इस एंगल जो मेरा 60 डिग्री बनेगा उसका ये क्या रहेगा भाई, ये उसका केंद्र रहेगा, सेंटर रहेगा। उसके बाद क्या कीजिए, आप चाप की सहायता से चाप की लेंथ एक बार आप तय कर लीजिए कितना रखना चाहते हैं। जैसे कि आपके पास कॉपी की कॉपी में कम जगह हो तो आप कम ही चाप लीजिएगा, ज़्यादा जगह हो तो आप उस हिसाब से लीजिएगा। ओके, तो ये मैंने इतना चाप यहाँ पे लिया है। ओके, और यहाँ पे जो सेंटर माना था वहाँ पे आपको चाप की काट को कांटा को रखना है। ओके, और आपको एक आर्क चला देना है। तो ये देखिए, ये मैंने एक आर्क चला दिया। ओके, ये मैंने चला दिया एक आर्क। अब आप जो लेंथ रखे हैं उस चाप की लेंथ आपको चेंज नहीं करना है। ये जो आप रखा रखे हैं इसको आपको चेंज नहीं करना है। ऑलराइट, उसके बाद क्या करना है आपको, यहाँ पे रखिए चाप की कांटा को। ओके, और एक आर्क जो आपका यहाँ पे था यहाँ पे आप चला दीजिए। ओके, उसके बाद आप ये जो यहाँ पे कटान बिंदु मिला है उसको आप इस सेंटर से, इस केंद्र से मिला दीजिए। तो आइए हम इसे मिला देते हैं। तो ये कुछ इस प्रकार मिल जाएगा। ओके, देखिए ये दोनों पॉइंट को लेते हुए मैं क्या करूँगा, यहाँ पे लाइन ड्रॉ कर दूंगा। तो ये जो एंगल होगा फ्रेंड्स, ये एंगल मेरा 60 डिग्री का होगा। ओके, तो ये एंगल कौन कितने डिग्री का है भाई, 60 डिग्री का। तो ये मैंने तीर का चिन्ह दे दिया और इस प्रकार मैंने लिख दिया यहाँ पे 60। आप चाहे तो इसका नेमिंग कर दें। ये हो गया आपका ए बी सी। इस प्रकार आप कुछ भी नेमिंग कर सकते हैं, नेमिंग ना करें तो भी आपका चलेगा। ओके, तो ये आपका 60 डिग्री का एंगल इस प्रकार आप ड्रॉ करेंगे। सो आज के लिए इतना ही रहने देते हैं। Okay, so thank you for watching.